Hi honey bees, welcome to coffee bee. टाटू के बिल्ले प्यारू के ब्लॉग के बारे में हम बात करेंगे। अच्छा जी, उससे पहले एक और बात कि ये जो टाटू है, देखो मैं किसी के साथ किसी को शेम नहीं कर रही हूँ, कलर शेमिंग वगैरह वगैरह, लेकिन ये टाटू जो है ना जानबूझकर नालायकपंती करती है, ऐसा दिखा कर कि नहीं नहीं देखो कितनी अच्छी है वो, जो वो बाजी है जो कि थोड़ी सावली है, उसको सावली को सावली नहीं बोल रही तो बहुत अच्छी है, दिल की साफ़ है एकदम। वरना ना ये क्या करती रहती, मैंने देखे इसके ब्लॉग में कि अपना हाथ उनके हाथ के पास रख देना, खड़े हो जाना, क्योंकि उसको अच्छे से पता है कि क्या चीज़ है ना, वो गोरी है वो सावली है, तो जानबूझकर ऐसा बोलना कि वाह नज़र ना लगे। भाई किस एंगल से नज़र लग सकती है? एक तो भाई बच्चे होते हैं तो ये नज़र वज़र तो क्या होता है पता नहीं, लेकिन बच्चे होते हैं क्यूट से तो बात अलग होती है, इतनी मतलब तीस चालीस चालीस साल की महिला को नज़र कैसे लग सकती है? और भाई क्या है ये ब्लाइंड बिलीफ्स, नज़र लग जाएगी नज़र लग जाएगी, ऐसा कुछ भी मुझे नहीं लग रहा था कि नज़र लग जाएगी किसी भी एंगल से, है कि नहीं? तो ये प्यारू जानबूझकर ऐसा बोलती है ताकि ये महान दिखे कि देखो देखो भाई कितनी अच्छी है, ये हम्बल है एकदम अपनी हाउस हेल्पर, जो कि है ना, उनको भी ऐसा बोल रही है कि नज़र लग जाएगी आपको, तो प्यारू बड़ी नालायक। खैर उसके बाद मुझे एक बात समझ नहीं आई प्यारू की। प्यारू पिछले ब्लॉग में ये बता रही थी कि फ्रेंड्स हमें देखो, हम प्राउडली बोल रहे हैं कि हमें सपोर्ट की ज़रूरत पड़ती है, हाँ हम खुद से कुछ नहीं कर पाते हैं। और दूसरे व्लॉग में जो है खुद से ही कुकिंग कर रही है, ये वड़ा बना रही है, फिर चिकन वगैरह बना रही है, सब कुछ बना रही है बिना हेल्प के। तो ऐसा क्यों प्यारू, तुम्हें तो हेल्प की ज़रूरत पड़ती थी ना, भाभी की कॉपी कर रही हो, जैसे भाभी त्योहार में सब खुद से बनाती वैसे प्यारू भी बना रही है कि देखो देखो कितनी डाउन टू अर्थ है प्यारू, सही है भाई। अच्छा जी चलो ठीक है, ये प्यारू प्रॉब्लमेटिक है, लेकिन भाई Eid के व्लॉग की जो Eid वाली वाइब होनी चाहिए ना, जो कि मिसिंग थी मुंबई के जो है फाइव बी एच के के शामियाने से, वो वाली वाइब यहाँ पर थी। छोटे से घर में, छोटे से परिवार में वो वाइब थी फुल टू। यहाँ पे कोई सेलिब्रिटी नहीं आया था, बट एक जो परिवार वाला जो माहौल होता है ना वो बिल्कुल था। गुटकू की मम्मी, जब गुटकू आया था वहाँ पे से, तो गुटकू की मम्मी जेन्युइनली एकदम उसको हग कर रही है, उसके फोरहेड पे किस कर रही है और उसे आशीर्वाद दे रही है कि बेटा हमेशा खुश रहे वगैरह वगैरह। तो एक माँ और बेटे का जो बॉन्ड होता है ना, जिसमें कोई लालच नहीं है, कुछ भी नहीं है, बस अपने बेटे के लिए आशीर्वाद है, जो कि मैं कभी भी शर्मिली जी जो है थे उनकी आंखों में नहीं देख पाती हूँ। शर्मिली जी जो है वो बड़ी चालाक है, बहू को पाँच पाँच हज़ार ईदी देती थी पहले, अभी तो नहीं दिया, लेकिन पहले बहुत देती थी पाँच पाँच हज़ार ईदी, क्योंकि बहू जो है भाई तब बहू बहुत ज़्यादा सबको मानती थी, बहू सबके लिए बहुत कुछ करती थी, बहुत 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 कुछ करती थी, जिस वजह से शर्मिली जी तब बहू को बहुत सारी ईदी दिया करती थी। अब भाई हर किसी को शर्मिली जी, शर्मिली जी तो जो भी आए कुछ लाए पप्पी शप्पी कर देती है, चाहे समधन जी हो चाहे कोई भी हो, मतलब अम्मी के भाई सबके लिए भाई सेम ट्रीटमेंट रहता है। लेकिन वो एक जो एक माँ बेटे वाला बॉन्ड होता है ना, मिसिंग होता है। टाटू के साथ भी शर्मिली जी का जो माँ बेटी वाला बॉन्ड होता है मिस होता है। उसको सिर्फ चाहिए होता है कि हमें यह दिला दो साल, हम यह दिला दो सानू। सानू बेटे से भी जब Eid आने वाली थी और Eid की एक पहले की जो रात होती तब वो बोल रहा था कि अम्मी कुछ चाहिए, तो बोले हाँ चूड़ियाँ चाहिए, चूड़ियाँ चाहिए, मेहंदी नहीं लगी। तो खाली वो डिमांडिंग है, डिमांडिंग ज़्यादा है, डिमांड बड़ी रहती है। पहले जब बच्चा नहीं था जनाब और मैडम का, तब बस पोता हो जाए, पोता हो जाए, पोता आगे बेचारा बीमार है, लेकिन शर्मिली जी अपनी मस्ती में आग लगे बस्ती में, है ना। पिछले साल भी टाटू के जब बेबी के साथ वो जो, जो भी होता टाटू के साथ, उस टाइम पे भी शर्मिली जी जनाब को रैंप वॉक करके दिखा रही थी अपना नया सूट पहनकर। इस साल भी पोता बीमार है, फीवर है, लेकिन शर्मिली जी मस्त दुल्हन की तरह जो है यहाँ यहाँ तक मेहंदी लगाकर बैठी है। <laughs> शर्मिली जी बोलती है कि भाई हम, हम, हम देखो हम जिंदगी जी लेंगे, हम पहले नहीं जी पाए लेकिन अब जी लेंगे। देखो समझ सकती हूँ कि भाई बहुत सारी, अ, ऐसी लेडीज़ होती है, देखो शर्मिली जी ठीक है मौज मजाक में बोल देती है, लेकिन बहुत सारी ऐसी लेडीज़ होती है ना, अ, जिन्होंने सच में गरीबी देखी होती है, तो वो ऐसा एक्सपेक्ट करती है कि, अ, जो मैंने अपनी जवानी में नहीं देखा, जो सुख अपनी जवानी में नहीं भोगा, वो मुझे मेरे बच्चे जो है वो सुख देंगे, है ना। चाहे खुद का घर हो, चाहे अच्छे कपड़े हो, अच्छा खाना हो, जो भी हो, you know, भौतिक सुख जो है वो बच्चे देंगे। लेकिन जिसने गरीबी देखी होती है ना सच में, वो हमेशा थैंकफुल रहता है, वो हमेशा थैंकफुल रहता है। यहाँ पे ये जो बुजुर्ग शर्मिली जी है, वो एक बार मैं, मैं देख रही थी वीडियो उसका, जहाँ पर शर्मिली जी जो है वो टाटू अपना होम टूर दे रही थी, तो शर्मिली जी और टाटू दोनों बैठे, तो शर्मिली जी बोले देखो बच्चों ये, अ, देखो घर, घर तो कुछ नहीं है, सीमेंट और रेत और पत्थर का है। एट the same time उनका सपना भी था कि रसगुल्ले का अपना घर हो। तो मुझे ये हिपोक्रेसी समझ नहीं आई। दूसरा, जब वो ये सॉरी टू से जैसे पार्ट आया था ना, रसगुल्ले का भी आया था, तब शर्मिली जी बोलती है कि जैसा जिसको सिखाया जाता है वो ऐसा बोलता है, उनके इतने ही संस्कार है। उस हिसाब से आपने तो अपनी बेटी को ये सिखाया होगा कि अगर लड़के के घर वाले ना माने तो उनको धमकी कैसे दी जाए, जहर की धमकी है ना, ये सब आपने सिखाया होगा। और जनाब को आपने वही सिखाया होगा कि शादीशुदा लड़की का घर कैसे तोड़े। खैर उसको खुद को भी तोड़ना था, जनाब को क्या ही ब्लेम करे। तो अ, ऐसा तो नहीं होता आंटी जी, देखो आप समझती नहीं हो पूरा बात या पूरा गेम जो है सोशल मीडिया का, खैर क्या ही बताएं। लेकिन मेरे हिसाब से अगर कोई गरीब औरत को जो है सुख सुविधा एक टाइम के बाद मिलता है ना, तो हमेशा वो, अ, ऊपर वाले का शुक्रिया करती है कि thank you भाई, मैं जितना डिजर्व करती थी उससे तुमने ज़्यादा दिया, आप, आपने जो है ज़्यादा दिया है। लेकिन ये औरत की एक ग्रीड है जो सामान को लेकर, सूट को लेकर, बहुत सारी एक चीज़ों को लेकर जो मटीरियलिस्टिक पना है ना, वो कम नहीं है। मतलब इसको हर टाइम कुछ ना कुछ चाहिए होता है। और खाली शर्मिली जी नहीं, उनकी बहनें भी, उनकी बहनें भी आप देखोगे ना, बहनें देख लो, मम्मी देख लो, बूढ़ी मम्मी, उनको अभी भी अटैची चाहिए। इतना सारा सामान जो है, या इतना ही सारी मतलब बैग्स लेकर गए, सूटकेस लेकर गए, बहुत बार टाटू ने कितने बार दिलवाए, मैंने खुद ने देखा है, तो भी उनकी एक लालच है जो अटैची को लेकर वो ख़त्म नहीं होती। कुछ भी <laughs> मतलब जब कुछ कुछ दिलाया जाता है ना बूढ़ी अम्मा को, देखो आप बोलते हो कि बूढ़ी अम्मा को बख्श दो, तो बूढ़ी अम्मा भी तो भाई है लालची, बूढ़ी अम्मा भी कुछ कम नहीं, बूढ़ी अम्मा की ट्रीटमेंट देख लो आप, वो जो छोटी छोटी बच्चियां हैं जिनकी मम्मी नहीं है, देखो उनकी मम्मी को लेकर भी मुझे बहुत सवाल पूछते हैं कि क्या हुआ, तो उनकी मम्मी का और पापा का डिवोर्स हो रखा है।
अलग है, दोनों सेपरेटेड है, डिवोर्स हुए सेपरेट हो मुझे पता नहीं है, लेकिन अलग अलग। तो उसको कैसे वो ट्रीट करती है। एक बार वो बच्ची से गलती से वो जो कांच के जो है कप ले लिए थे तो कितना उनको सुना रही थी और कैसे ट्रीट करी थी और छीन लिए थे हाथ से। तो बूढ़ी अम्मा भी कम नहीं है। बाकी जो खालाएं है, खालाएं तो खाला का तो क्या ही कहना, वो बाजा खाला जो है ओवर स्वीट <laughs> वो तो मैडम की मेले में बिछड़ी हुई बहन लगती है मुझे। <laughs> कुछ भी बोला <laughs> अरे इसकी क्या कर जरूरत थी, लाओ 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 लाओ, बहुत ज़रूरत है। तो उनका तो ये तय है। दूसरा जो पिज़्ज़ा और नान की मम्मी है वो भी बहुत ज़्यादा लालची है भाई। मैंने वो भी देखा है कि एक बार ना पिज़्ज़ा ने एक कुछ कुछ तो फंक्शन था उसकी स्कूल में पिछले साल में, तो पिज़्ज़ा ने बंगाली साड़ी पहनी थी रेड और वाइट कलर की, प्लस उसने गले में पहनने के लिए कुछ नेकलेस टाइप का लिया था। तो जैसे ही पिज़्ज़ा आई, फंक्शन खत्म हुआ, तुरंत ही उसके गले से निकाल लिया कि हम लेंगे साल, हम लेंगे, ऐसा करके। मतलब शर्मिली जी भी ऐसे घूर रही थी कि मुझे चाहिए था, कैसे ले लिया, हम चाहिए था, हम पहनते। शर्मिली जी पहने भी नहीं, लेकिन उनको जमा करने का शौक है कि सारा सामान इकट्ठा करे, तो वो खाला ने ले लिया। खैर खाला ने भी कभी पहना नहीं, मैंने नहीं देखा पिछले एक साल में कभी भी उन्होंने वो पहना होगा, लेकिन ऐसा जमाखोरी का आदत है तीनों ही बहनों को। अच्छा जी, ये जो अम्मा the doll है, या तो बाजा है, या तो पेटी खाला है, या तो शर्मिली जी खुद है। शर्मिली जी या इन तीनों <laughs> चारों औरतों को अगर रसगुल्ली ने सामान दिलवाना बंद कर दिया ना, मैं लिख के देती हूँ, वो जनाब जनाब करेंगे, जनाब के गुणगान गाने शुरू कर देंगे, क्योंकि भाई वो रसगुल्ली का नहीं सम्मान करते या रसगुल्ली को जेन्युइनली नहीं प्यार करते, वो जो दिलाती है ना तोहफे वगैरह, गिफ्ट्स वगैरह, उनकी उसको जो है वैल्यू है, जिस वजह से इतना ज़्यादा <laughs> वो लोग तारीफें करते रहता। जिस दिन बंद कर दिया, तू कौन मैं कौन। तो मैं ये कह रही थी कि शर्मिली जी इतनी ज़्यादा सेल्फ ऑब्सेस्ड है कि पोता बीमार है पिछले साल, चलो अब तो बीमार है, और उसके माँ बाप भी ऐसे ही है नालायक, बच्चा बीमार है ज़बरदस्ती उसको कुछ बांध रहे सर पे, फोटो ले रहे, दुबई का छोटा शेख बनाने का शौक है जनाब को, जनाब बीमार है बच्चा आपका, प्रॉप नहीं है वो, stop using him for views. तो आ, मैं ये बता रही थी कि जितना गुटकू की मम्मी ने पप्पा ने जिस तरीके से रसगुल्ले को ट्रीट किया, बहुत ही दिखने में भी अच्छा लग रहा था और एक अच्छा इन्फ्लुएंस भी जाता है। देखो ऐसी चीज़ को मैं क्रिटिसाइज़ नहीं करूँगी, इसमें मैं कीड़े नहीं ढूंढूंगी कि नहीं नहीं ऐसा नहीं देखता नहीं, नहीं, नहीं सही था भाई, प्योर एक बॉन्ड था जो एक लड़की डिज़र्व करती है ससुराल में भी कि भाई पहला त्यौहार है तो, तो अच्छे उसे अच्छी ट्रीटमेंट मिले, जो कि रसगुल्ली को मिली। मैं सोचती हूँ कि मैडम को ऐसा मिला होगा ट्रीटमेंट उसके टाइम पे। <laughs> ऐसा ट्रीटमेंट मिलता तो मैं तो कूद कूद के बोलती कि बहुत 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 स्पेशल फील कराता है। अम्मी जो है मेरी मम्मी से भी बढ़कर है। Yes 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 yum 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 yum. अम्मी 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 पता नहीं उस घर में जिनात जो है जोर जोर से चिल्ला रहा है। चुप कर जा पागल, कहीं की जिनात नहीं भाभी है, भाभी चिल्ला रही है। क्यों अम्मी? अब वो तो जैसा स्पेशल फील करा ना बेटा, तो ससुराल वालों ने तो भाभी बोल रही कि हम हमें स्पेशल फील कराते तो हम तो कूदने लगते। तो अम्मी आप क्यों स्पेशल नहीं फील कराती, कराओ ना। हम खाया करें, अपनी मम्मी से ज़्यादा आजकल देख रही हूँ बहुत ज़्यादा दोनों माँ बेटी में बन रही है। पहले अम्मी अम्मी करती थी, अब जो है मम्मी मम्मी करती, हर जगह जाती लेके, अब कहाँ हम काहे कराए। अरे लेकिन अम्मी आ, देखो हम साथ साथ है तो कैरी फॉरवर्ड करना पड़ेगा ना। हम नहीं करेंगे, भाई ने बंद कर दिया, देखा देखा नहीं हमें मेहंदी वाली कितनी लेट आई थी। अम्मी देखो ऐसी सब छोटी छोटी बातों पे रिएक्ट नहीं करना चाहिए, हमारी ये सास तो बहुत अच्छी है। देख रही हूँ साल बदल रही है, देख, देख तुझे मुंबई आना पड़ेगा। अब देखो अम्मी इतना मत चलो, हमारी सास से बहुत प्यार हुआ है, ठीक है आपसे तो बहुत अच्छी है, आप तो डिमांड करती हो, हमारी सास ने हमें सोने के बना के दिए, शादी में कुछ नहीं बना के दिए बेटी को, पोता तो छोड़ो बेटी को भी कुछ नहीं दिए, वो तो भाई भाभी के पूरा जो छोड़ दिया था आपने सब, कैसे कराई थी हमारी शादी, कितने सारे अरमान ख्वाब अधूरे थे, हर कोई जो भी मिलता है बोलता है कि देखो उसकी शादी में खाना कम पड़ा था, यही थी आपका टाटू, और ये क्या दिलाया है हमें, ऐसा गरीबों की तरह राशन भेज दिया भाई ने। देखो साल हम तो रो भी रहे थे बेटा, हम बहुत बुरा लग रहा था कि एक ही बहन है और कैसा कैसा राशन भेज दिया, छोटा थोड़ा सा भेज दिया। हाँ, हम तो बहुत ज़्यादा रो रहे थे ये सब याद कर करके। इकलौती बेटी है हमारी, उसको भी भेज दिए, लेकिन जब दिमाग में भाई का नहीं, भाई अच्छा है बेटा, भाई तो बहुत अच्छा है, लेकिन जब से सास आई है उसकी तब से बड़ी मैं देख रही हूँ बदल रहा है बेटा एकदम, पता नहीं कहाँ कराती है, अब कहाँ पता है बेटा, बहुत परेशान है हम, खुद बहुत परेशान है, हमारे बेटा हमारे हाथ से जा रहा है। अरे अम्मी ये क्या बातें करती हो, ऐसा कुछ नहीं होता, इक्कीसवीं सदी में ये सब क्या बातें करती हो अम्मी, ऐसा कुछ भी नहीं होता है, आप भी कुछ भी बात करती हो, और फ्रेंड्स लोग सुन लेंगे तो क्या सोचेंगे कि रसगुल्ले की मम्मी ऐसी बातें करती है। देखो फ्रेंड्स लोग कैसे देखेंगे, एडिटिंग कर, काहे करती हो चकमा मारने के लिए, एडिटिंग करती हो ना, काट देना अम्मी की बात है, बात देख रहे हैं कि अम्मी की लालची नजर भी दिखा देती हो, फ्रेंड लोग क्या जो सोचेंगे हमारे बारे में। अम्मी देखो वो तो वो एडिटर था, वो करता था, हम थोड़ी ऐसा करेंगे, हम तो बहुत सारी चीजें छुपा देते हैं अम्मी। अब वो तो क्या क्या अम्मी दिखा दिया था आपने तो देखा ही होगा, हमने गुटकू का टी शर्ट पहना है, फिर ये करा है वो करा है, वो खाली ब्लैंकेट ओढ़ के बैठे, तो अम्मी कितना ज्यादा एम्बेरसमेंट फील हो रहा था, क्या ही बताया अम्मी। अब जाओ जाओ अम्मी से बात नहीं करते, अल्लाह हाफिज, हम नहीं बात करेंगे ऐसी गंदी गंदी से, कुछ भी बात करती को अकल नहीं है तो पैसे की भी माँ के माँ के साथ कैसी बात की जाए। अरे अम्मी भी तो फ्रेंड ना, आप भी तो हमारी फ्रेंड हो। अरे अम्मी अम्मी हेलो हेलो हेलो, कट कर दिए शायद, टाटू फ्रेंड्स। अच्छा जी, उसके बाद टाटू कहते कि फ्रेंड्स देखिए हमें कोई कानपुर से मिलने आया, कानपुर के रायपुर कहीं से कोई मिलने आया था, तो मैं उसको सेवई दे रही हूँ क्योंकि Eid के दिन अगर कोई आता है तो हम उसे भूखा नहीं भेज सकते। इन जनरल अगर Eid भी नहीं है, कोई नॉर्मल डे है, तभी भी अगर आपके घर पे कोई आता है मेहमान तो उसको भूखा कैसे भेज सकते हो भाई। मेरे घर पे तो मेरे <laughs> मम्मी जो है अगर दो बिल्डिंग छोड़कर भी कोई आए, भाई का दोस्त या तो मेरी, मुझे कोई मिलने आए, मेरी दोस्त वगैरह, तो उनको कभी भूखा नहीं जाने देते। तो किसी को अगर एक कटोरी खीर खिला रहे हो तो उसको दिखा दिखा कर कि फ्रेंड्स देखिए हम तो एहसान कर रहे हैं, शर्म आनी। अच्छा जी, वो बोलती है कि फ्रेंड्स शुगर फ्री सेवई बनी है गुटकू के पापा के लिए, उसके पापा ये तुम्हारे कुछ नहीं लगते हैं, मतलब ये एक्सेप्ट ही नहीं कर पा रही है। वहाँ पे तो भाई खाली वो लोग लेने की फिराक में बैठे रहते हैं, जो मुंबई वाला परिवार है कि ये दिला दे वो दिला दे। यहाँ पे ये लोग बेचारे इतने अच्छे से इसको ट्रीट करते हैं, ये जब चाहे एडिटिंग करे, जब चाहे जो करे वो करने देते, तो भी इन लोगों को आज तक ये अपना नहीं पाई, गुटकू की मम्मी गुटकू के पापा, है ना। अच्छा, उसमें भी एक बात मैंने नोटिस करी कि गुटकू की मम्मी जो है वो उसके पप्पा को बोलती है कि देखो सेवई दे ही, Eid ही दो इसको, तो तुरंत उसके पप्पा Eid ही देते हैं, वो बोलते हो कि ले लो, अगर दे रहा हो तो अभी मौका है तो ले लो, ऐसा कुछ उन्होंने बोला था, ठीक है, समझ में तो मुझे नहीं आया, लेकिन ऐसा कुछ उन्होंने बोला था। दूसरी साइड में जब पापा इब्बू को देखती हूँ तब मुझे तरस आता उन पर कि बेचारे कि उनकी कैसी हालत है कि उनको भी खुद को ऐसा फील होता होगा कि वो अभी किसी को कुछ दे नहीं पा रहे या तो देने की कंडीशन में नहीं, क्योंकि उनके पास पैसे वगैरह कभी भी कैसे ही बेचारे कुछ नहीं करते तो आते हो गए, है ना। और भाई वो बीमार है समझते हैं, बट वो फील क्यों होता है जनाब की वजह से। जनाब एकदम उनको ऐसे ट्रीट करते हैं कि जैसे कि वो कोई you know एकदम छोटा सा बददिमाग बच्चा है और सब ठीक सब ठीक, अरे तुम्हारे पप्पा है, सब ठीक से आगे कुछ तो बातें होती है, बाप बेटे वाली कुछ तो बातचीत करो, कुछ तो बॉन्ड होना चाहिए। आस पास की, आस पड़ोस की, तुम्हारी लाइफ में क्या चल रहा है, उनके दिमाग में क्या चल रहा है, कुछ तो नॉर्मल बात होनी चाहिए, सब ठीक ये है। और अपनी पसंद थोपना कि ऐसे कपड़े पहनने, वो ऐसे कपड़े पहनेंगे तो बेचारे की मुझे कंडीशन पर पे तरस आता है। लेकिन एट द सेम टाइम जो माँ बाप को परेशान करता है ना, उनकी हालत ऐसी होती है। बुजुर्ग है मैं मानती हूँ, लेकिन माँ भी तो उनकी बुजुर्ग थी ना बेचारी, मतलब कैसा बेटा होगा मुझे समझ नहीं आता कि माँ तरसते तरसते मर गई कि वो आओ कि ना, आओ कि ना। सोचो ये सुनने में कितना बुरा लग रहा है कि इब्बू आओ कि ना, कोई बूढ़ी औरत है, आप इमेजिन करो कोई बूढ़ी औरत है जिसको दिखना दिख नहीं रहा है, वो गटर में बेचारी गिर गई है और पूछती है इब्बू आओ कि ना, अब्बू आओ कि ना। मतलब हम सोच के भी हमारा दिल टूट जाता है कि बेचारी कितनी तड़पी होगी खुद के बच्चे के लिए, खुद के बेटे के लिए। तो भाई उनकी आह जो होती है ना लगती है। इंसान जो है ना, हम मानते हैं कि भाई इंसान कोई ईश्वर नहीं है कि वो श्राप देगा सच हो जाएगा, लेकिन जो आह निकलती है ना, चाहे किसी की भी है, वो कोई भी इंसान हो सकता है, आपका घर का सदस्य है या तो आप किसी के साथ रिलेशनशिप में वो आपका पार्टनर है, कोई छोटा बच्चा है, तो उसकी जो आह या हाय होती है ना नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि वो बहुत बुरी होती है। किसी की ब्लेसिंग्स जो बिना बोले भी बहुत ब्लेसिंग देता है कोई इंसान, जब आपके लिए प्यासे को पानी पिलाते हो सोचो, तो वो उसकी जो ठंडक मिलती है ना और जो ब्लेसिंग निकलती है वो बताता नहीं, लेकिन वो ब्लेसिंग मिलती है आपको। भूखे को खाना खिला दो, वो नहीं कभी भी सब बोलेगा कि थैंक यू सो मच, लेकिन उसकी ब्लेसिंग जो अंदर से आएगी बिना बोले वो अनमोल होती है, ठीक है। तो किसी की हाई नहीं लेनी चाहिए। और मेरे हिसाब से भाई माँ बाप की हाई तो सबसे बुरी होती है। माँ बाप कभी भी अपने बच्चे को, अपनी बच्ची को ये श्राप नहीं देते कि जा तेरा बहुत बुरा हो, तुम चाहे माँ बाप के साथ कैसा भी। गुजराती में कहावत है कि छोरू कछोरू थाए बट मावतर कमावतर ना थाए, पण मतलब बट मैं तो ऐसे बोल दिया, जिसका सिंपल मीनिंग होता है कि बच्चे माँ बाप के साथ चाहे कितना भी बुरा कर ले, माँ बाप कभी बच्चे का बुरा सोच नहीं सकते, है ना। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं हर किसी का अपना अपना कर्मा होता है, है ना। जो माँ बाप के साथ किया वो आज उनके साथ हो रहा है। माँ के साथ लास्ट तक जो है देखने नहीं गए, बेचारी बुलाती रही, और अब जो है उनका बेटा खाली और सब ठीक बढ़िया है, सब ठीक बढ़िया है, अपनी पसंद उन पे थोपी जा रही है। बेटा बाप बन गया है कि मैंने बाप का फ़र्ज़ निभाया, बाप जिंदा है, बाप सुन रहा है ये सब चीज़ें, बाप की आंख में से आंसू नहीं रुक रहे कि क्या फ़र्ज़ निभाया है, मैं कितना लाचार हूँ, है ना। तो ये वही होता है, कर्मा मिलता है हर किसी को भाई। और कर्मा ऐसा नहीं मिलता भाई कि भाई तुम जो सही और कोई तुम्हें दस गालियाँ दे, दस थप्पड़ मारो, तुम खा लो फिर सोचो कि कर्मा, रोते रहते बोले कर्मा मिलेगा, ऐसा नहीं होता। गालियाँ दे दस दे तो थप्पड़ मारे दस मारो तो एक थप्पड़ मारो नहीं वाले, मुंह लाल करे तो ऐसा कर्मा नहीं मिलता। ये, ये कर्मा आपने इंस्टेंट कर्मा उसको दे दिया उसका। तो दुनिया बहुत बुरी है, अब इस दुनिया में बहुत कम अच्छे इंसान बचे, ठीक है, आपके जैसे, मैं तो अच्छी इंसान नहीं हूँ आपके जैसे। तो आपके जैसे अच्छे इंसानों के साथ जब कोई दिल दुखाता है तो उनके कर्म मिल जाता है, ठीक है। चलिए जी बात करते हैं अभी ये टाटू प्यारू के ब्लॉग के बारे में।
तो टाटू जो है गुटका किंग सो रहा होता है तो गुटके किंग के हाथ में मेहंदी लगाने जाती है अपना नाम लिखने। कौन ऐसा करता है भाई? किसी सोते हुए इंसान के हाथ में मेहंदी लगाने का ये कौन नाटकबाजी करता है? ऐसे भी कर रही थी, नहीं तो ना मत, मैं बात नहीं करूंगी, जाओ। इतना गुस्सा आता है ना मुझे थर्टी फोर ईयर की दस बारह साल की बच्चों की जैसी आवाज़ निकल, इतना क्रिंज साउंड कर दिया ना, पूछो मत, है ना। और गुटको भाई, अच्छा एक बात और याद आई मुझे, ये तो पिछले ब्लॉग से उससे पहले के ब्लॉग में बता रही थी कि फ्रेंड्स गुटको को पिन ड्रॉप साइलेंट जो, जो है चाहिए होता सोते टाइम, वो पूरे घर में अंधेरा करके सोते हैं, कहीं से भी कुछ आवाज़ नहीं आनी चाहिए। जब गुटको सो रहा है तब तो अच्छी खासी लाइट थी, और वो और वो जो बच्ची थी वो दोनों ही बात कर रही थी, तो पिन ड्रॉप साइलेंस तो बिल्कुल भी नहीं था, प्लस लाइट्स थी, तो कैसे गुटकू का नींद आ गई टाटू? हम्म, अच्छी अच्छी नौटंकी कर लेते दोनों पति पत्नी मिल मिलकर, है ना। और एक बात मुझे समझ नहीं आती, इतना वो मेंटल प्रेशर क्यों है भाई इस पर? जो भी आए इसको एक ही आशीर्वाद देता है कि बच्चा हो जाए, बच्चा हो जाए। वो जो उसकी घर की वो काम वाली है, जो कुक है, वो भी बोल रहे थे कि हमारे भाभी को एक दे दो। भाई इतना मेंटल प्रेशर क्यों है बच्चे को लेकर? अभी इसकी शादी को एक ही साल तो हुआ है, तो इतना प्रेशर क्यों है उस पर कि बच्चा हो जाए, बच्चा हो जाए? कुछ शायद उसकी एज हो रही है, एज तो, लेकिन मुझे लगता है कि आजकल तो थर्टी नाइन फोर्टी तक भी जो है डिलीवरी करती है ना ये बिपाशा बसु की, तो फोर्टी टू में हुई डिलीवरी। और बहुत सारी एक्ट्रेसेस होती है जो कि ये दीपिका पादुकोण जो है थर्टी नाइन समथिंग या थर्टी एट की अभी उसकी भी डिलीवरी होने, तो इसके ऊपर इतना प्रेशर क्यों है? शायद से पीसीओडी के चलते, क्योंकि कंसीव करना बहुत मुश्किल होता है ना पीसीओडी में वगैरह में, तो शायद उस वजह से हो सकता है। लेकिन इतना मेंटल प्रेशर किसी पे नहीं डालना चाहिए, किसी भी लड़की पे भाई, कि उसको याद दिला जाए कि इसको बच्चा नहीं है, बच्चा हो जाए, बच्चा नहीं है, ये सब प्रेशर नहीं देना चाहिए। लेकिन क्या ही एक्सपेक्ट कर सकते हो, गाँव वाले हैं शायद, सो गाँव वाले तो क्या यहाँ पे भी सब उसको यही ब्लेसिंग देते हैं, बच्चा हो जाए, बच्चा हो जाए। तो अभी वो शायद से मेंटली परेशान रहती है इसी चीज़ को लेकर कि है ना बेबी हो जाए, भाई भाभी के भी है, और शायद से भाई भाभी तो हिंट भी दे रहे हैं दूसरे का, तो हो सकता है भाई तो टाटू को बुरा लगता है। एंड I genuinely wish कि भाई जो भी फीमेल है, जो भी लेडीज़ है जिनको बेबीज़ नहीं हो रहे, उनकी मनोकामनाएं पूर्ण हो, क्योंकि क्योंकि उनकी वजह से वो परेशान होती है, वो मेंटली डिस्टर्ब होती है, जो कि एक अच्छी बात नहीं है। आजकल ना मेंटल हेल्थ बहुत मैटर करती है कि इंसान परेशान है। देखो बहुत सारे लोग इग्नोर भी कर देते हैं कि क्या ही है, अमीरों के चोचले, अमीरों के चोचले नहीं होते, सच में बहुत मैटर करती है। सुकून, नॉर्मल भाषा में कहूँ सुकून, अगर कोई बेचैन है, कोई परेशान है, तब आपकी हालत देखना, और अब जब खुश हो तब आपकी हालत आप देखना मिरर में, ठीक है। तो जो सुकून होता है वो होना ज़रूरी होता है। और सुकून जो है, सुकून सुकून बोलने से बहुत सुकून है, ऐसा नहीं होता है। सुकून जो है ना इंसान के चेहरे पे दिख जाता है, है ना, कि उसकी ज़िंदगी में कितना सुख चैन है। देखो मैं यहाँ पे एक मक्कार मक्खी की बात कर रही हूँ। मक्कार मक्खी जो है बहुत ज़्यादा भिन भिनाती थी, बहुत सुकून है, बहुत सुकून है, तुम लोगों की ज़िंदगी में सुकून की कमी है, लेकिन क्लियरली दिख जाता है। जो इंसान गिव अप कर देता है ना कि ना तो उसको कंघी करने में इंटरेस्ट है, ना उसको वो कैसा दिख रहा है उस चीज़ में इंटरेस्ट है, उसके डार्क सर्कल्स आ गए, तो वो क्लियरली जो है इंडिकेटर्स है कि कुछ तो गड़बड़ है यहाँ पे, किसी चीज़ जो है, कोई चीज़ तो जो है इसको परेशान करती जा रही है, जिस वजह से ऐसा हाल है। और मक्खी मैडम जो है उसकी बात में मत जाना जाना, ये जो एक नैरेटिव सेट कर रही है कि वो अभी वो चल रहा है, जो बेबी होने के बाद वो परेशान होता है ना, वो है, वो नहीं, वो नैरेटिव सेट करती है, बहुत शानी है, ताकि जो उसकी प्रॉब्लमेटिक बिहेवियर है उससे सबकी नज़र हट जाए। लोगों की सिंपथी मिले मक्खी मैडम को, लेकिन मक्खी मैडम को सिंपथी भी कैसे मिलेगी? इतने महा बोरिंग ब्लॉग्स होते दोनों पति पत्नी के, सच में इतने महा बोरिंग से खाली रिएक्शन लेंगे और सब ठीक है, अच्छा लगा, कैसा है, कैसा नहीं, ज़बरदस्ती रिएक्शन लेंगे लोग। कैसे ब्लॉग है भाई, थोड़ा तो एफर्ट डालो, कहीं घूमने फिरने ही चले जाओ, फैमिली ट्रिप पे ही, फैमिली ट्रिप पे ही जाएंगे तो अभी ये खाना पीना और ये खरीदा वो खरीदा। फ्रेंड्स हमारे हमारे ब्लॉग्स बहुत अच्छे होते हैं ना, हम तो फैन भी ऑफ कर देते, मोटर भी ऑफ करा देते हैं, कोई वॉशरूम में तो पानी भी बंद कर देते, चाहे फ्रेंड्स बैठा रहे डेढ़ दो घंटे, हमें क्या है फ्रेंड्स धोए बिना तो कि अच्छा जी, उसके बाद जो गोल्ड इयरिंग्स गिफ्ट करे थे गुटकू की मम्मी ने, और जो वो ओवरवेलम हो गई, वो उसकी आंखों से दिख रहा था कि पूरा दिन वो जो ऐसा काम कर रही थी, भी कोशिश तो कर रही थी, नकार नहीं सकते, कोशिश बहुत की उसने, सब कुछ करा, तो उसको रिवॉर्ड एक मिला है, जिसकी वजह से रिवॉर्ड या तो ब्लेसिंग या तो प्यार जो भी कहे, जिसकी वजह से वो जेन्युइनली खुश है। अब ये ट्रीटमेंट इसको मिली। पिछली बार जब वहाँ पे गुटकू गया था भाई, उसको क्या ट्रीटमेंट मिली थी, रात का खाना और बासी जलेबी चार पाँच दिन पुरानी उसको दी गई थी, अंडा करी पाँच दिन पुरानी दी थी उसकी माँ ने। सोचो कि तुम गई थी maudaha तब तो ना आई थी कि सालों आएगी तब वही खाएगी, मतलब सोचो ऐसी ट्रीटमेंट गुटकू को दी गई थी। उसके पेरेंट्स ने देखा होगा, सोच रहे होंगे क्या है भाई, और इस टाइम पे इसको कैसी ट्रीटमेंट मिली। और गुटकू ने भी अच्छा खासा उसको सरप्राइज दिया था, बुके वगैरह दिए थे, हैम्पर दिए थे, है ना। तो हैम्पर तो भाई maudaha में मिल रहे थे, नल्ला नील ने जो सामान भिजवाया था वो गरीबों वाला राशन, तो हैम्पर तो मिलते ही थे। रसगुल्ले ने बता दिया इनडायरेक्टली कि देखो ऐसा सब मिल जाता है, लेकिन जिसको भेजना ही नहीं था क्या ही कर सकते। और दूसरी साइड मैडम और जनाब है, जब एनिवर्सरी होती है ना, मैडम ऐसा <laughs> बेचारी प्रेग्नेंट थी, मुझे तो दया आई उस पर, वो प्रेग्नेंट थी, जनाब शूट पर से आए, ऐसा लग रहा था जनाब का बर्थडे है। मैडम ने पूरी डेकोरेशन की, जनाब आ रहे उसके welcome में जो है वो फूलों की पंखुड़ियाँ बिछाई, वो, वो ऐसा लग रहा था कि मैन चाइल्ड की ईगो को बूस्ट करने के लिए या तो उसको स्पेशल फील कराने के लिए जैसे उसको जन्मदिन है, लेकिन जन्मदिन नहीं था, दोनों की एनिवर्सरी। और अब देखना मक्खी मैडम दिमाग चलाएगी, खुद से जो है कुछ गिफ्ट खरीद लाएगी और शर्मिली जी को दे देंगी कि अम्मी ये बोला कि आपने लाया है, क्योंकि ये रसगुल्ली को ऐसी ट्रीटमेंट मिली तो नाटक तो करना पड़ेगा ना कि भाई अम्मी जो है मम्मी से भी बढ़कर है। तो मैडम का दिमाग बहुत चलता है ये सब बातों में। और भाई देखो गुटखा किंग एक अच्छा बेटा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जो बूढ़े माँ बाप को छोड़कर चला जाए उसकी तो मैं रिस्पेक्ट कभी कर ही नहीं सकती। तो एक अच्छा बेटा नहीं है, लेकिन अच्छा पति ज़रूर है। वो अपनी बीवी को खुश करने का ट्राई तो करता है, कोशिश करता है। फ्रेंड्स तो ऐसी बात नहीं है, ऐसा पति पाने के लिए आपको महीने का तीस पैंतीस लाख कमाना पड़ेगा और पॉकेट मनी देनी पड़ेगी दो ढाई लाख रुपए अपने पति को, छोटी मोटी ख्वाहिश पूरी करनी पड़ेगी, उसके रिश्तेदारों को खुश करना पड़ेगा, गिफ्ट देनी पड़ेगी, तब जाके ऐसा पति मिलता है। तो फ्रेंड्स ऐसा सब करना पड़ेगा। ओके टाटू, फिलहाल के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पॉडकास्ट में, अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय।